लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeYourBest clips पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे।
एनीवे, हम बाकी किसी भी पॉइंट की कितनी भी बात कर ले, लेकिन अगर आपको जैकेट्स को लेयर करना ही नहीं आता होगा तो कोई फायदा नहीं है भाई जैकेट्स पहनने का। और यही अगली स्टाइल टिप कि आपको Layering करनी है अपने स्टाइल के हिसाब से तो ऑब्वियसली, लेकिन वेदर के हिसाब से भी। अब कितनी ठंड है कितनी गर्मी है उस हिसाब से Layering कैसे सोचनी है, उस पर हमने एक अलग से विंटर Layering का video बनाया हुआ है, आप जाके देख सकते हो। लेकिन स्टाइलिंग की बात करें कि जब आप जैकेट उतारोगे भी तो इंडिपेंडेंटली हर लेयर अच्छी लगे। और Layering में एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है कि जो आपकी जैकेट है उसकी जो थिकनेस है, उसकी जो मोटाई है, वो डिसाइड करती है कि आपकी जैकेट का फॉल कैसा होगा, आपको कितनी गर्मी लगेगी, स्ट्रक्चर कितना अच्छा आएगा। अब ये तो ऑब्वियस है कि जैकेट जितनी ज्यादा पतली होगी उतनी ज्यादा वो फ्लिम्जी होगी, उसका फॉल उतना अच्छा नहीं आएगा। फ्लिम्जी का मतलब है ऐसी। लेकिन यहीं अगर आप बहुत ज़्यादा मोटी जैकेट ले लोगे तो आप उसमें डेस्पिकेबल मी के ग्रू भी लग सकते हो, आपकी उसमें मोबिलिटी भी रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, आप हाथ वाथ भी नहीं हिला पाओगे। और Layering को समझने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो कि आपको स्ट्रीट स्टाइल पसंद है और चलो मेरी तरह ऑल ब्लैक पसंद है, तो अगर मैं एक टैक्टिकल वेस्ट को एक जैकेट की तरह पहन रहा हूँ तो मैं उसको अपनी ब्लैक अर्बन नीड्स हुडी के ऊपर पहनूंगा और उसके नीचे मैंने पहनी हुई है ब्लैक पैराशूट पैंट्स, वो भी अर्बन नीड्स की है। बाय the way हमारी अर्बन नीड्स की hoodies almost out of stock है, आप जाके लेना चाहो तो ले सकते हो। Also thank you so much इतना ज्यादा प्यार दिखाने के लिए ड्रॉप पे, I love you guys. But हाँ, यहाँ पे टैक्टिकल जैकेट एक बहुत अच्छी गहराई ऐड कर रही है पूरी आउटफिट में। लेकिन अब मान लो और ठंड पड़ गई तो आप इसी टैक्टिकल वेस्ट को एक मिड लेयर की तरह यूज कर सकते हो, मतलब हुडी और जैकेट के बीच की लेयर की तरह। इसको बस आप जिप अप कर लो और इसके ऊपर एक और बॉम्बर जैकेट पहन लो, तो वो भी एक ऐसी आउटफिट बन जाएगी जिसमें बहुत डेप्थ है, बहुत गहराई है, बहुत कुछ एलिमेंट्स हैं। या मान लो आपको स्ट्रीट स्टाइल नहीं पसंद, आपको ओल्ड मनी पसंद है, तो वहां पे जैसे मैंने अंदर एक बेज शर्ट पहनी, मैं उसके ऊपर भी अपनी ओल्ड मनी स्टाइल की कार्डिगन जैकेट की तरह मैंने अभी शोल्डर पे डाली हुई है, बट उसको आप जैकेट की तरह भी पहन सकते हो। मैं बस आपको यहाँ पे Layering दिखाना चाहता हूँ। अब यहीं मेरे को शर्ट और जैकेट के बीच में एक मिड लेयर डालनी होती तो मैं एक सेम कलर का बट डिफरेंट शेड का एक स्वेटर पहन सकता हूं और उसके ऊपर वापस से वो जैकेट डाल सकता हूं।
तो subscribe to BeYourBest Clips and BeYourBest main channel.